दोस्तों, आप सभी का Bikash Academy पे स्वागत है। आज हम लोग एक युद्ध के बारे में डिस्कशन करेंगे जिसका नाम है चंदावर, Battle of Chandawar। ठीक है, ये जो चंदावर जगह है आपको ध्यान रखना चाहिए, ये, ये जो है यमुना नदी के किनारे है, आगरा से थोड़ी दूर। ठीक है, आगरा से थोड़ी दूर चंदावर की जगह है। यहीं पे युद्ध हुआ था ग्यारह सौ चौरानवे में, इसलिए इसका नाम है बैटल ऑफ चंदावर। ठीक है, आपको जानना ये जरूरी है किसके किसके बीच में है हुआ था। एक तो हो गया मोहम्मद घोरी, एक त, एक तरफ क्या हो गया मोहम्मद घोरी और दूसरे तरफ जयचंद। देखिए मैं बता देता हूँ, मोहम्मद घोरी जो है वो घूर डायनेस्टी का है। कौन सा डायनेस्टी है? घूर। घूर एक प्रोविंस होता है सेंट्रल अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान में, अफगानिस्तान में उसका वो सुल्तान था। और जयचंद जो था ना, कन्नौज का था। कन्नौज का राजा कौन थे? जयचंद, जो, गहाडा वाला, गहाडा वाला, गाडा वाला डायनेस्टी का थे वो। कौन थे? जयचंद। मतलब आप ये मान सकते हैं मोहम्मद घोरी और जयचंद के बीच में यहीं पर वार हुआ था, युद्ध हुआ था और ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ था। इसमें क्या हुआ एक्चुअली, मोहम्मद घोरी जीत गया और जयचंद हार गया। ऐसा हालत हुआ, ए, हाथी से वो नीचे गिर गया और उसके बाद उसको पहचानना भी मुश्किल हो गया था जयचंद को। लेकिन जो भी है उनका ड्रेस कपड़ा देख के, कुछ ऑर्नामेंट्स देख के उसको पहचाना गया बाद में। ठीक है, यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहता हूँ, ध्यान रखिएगा, कई बार क्वेश्चन आ चुका है, क्या असल में चंदवार की जो लड़ाई है मोहम्मद घोरी और जयच-, जयचंद के बीच में हुआ है? देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। एक्चुअली जो मोहम्मद घोरी है ना, वो गजनी चला गया था, मतलब अफगानिस्तान चला गया था बीच में। लेकिन फिर यहाँ युद्ध कैसे हुआ? मोहम्मद घोरी जब गजनी गया था, एक स्लेब को छोड़ के गए थे, आपको पता होगा, उनका नाम है कुतुबुद्दीन ऐबक। जो ऐबक था, असल में ऐबक और जयचंद के बीच में युद्ध हुआ था, लेकिन मोहम्मद घोरी घूर प्रोविंस से इनको भेजे थे, इसीलिए कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है चंदवार की लड़ाई किसके किसके बीच में हुआ है। अगर ऑप्शन है मोहम्मद घोरी और जयचंद तो टिक लगाइए, अगर ये नहीं दिया होगा तो कुतुबुद्दीन ऐबक दिया होगा, तो कुतुबुद्दीन ऐबक और जयचंद आप टिक लगा सकते हैं, ठीक है। और एक चीज़ बता देता हूँ, जो कुतुबुद्दीन ऐबक आपको पता होगा सबसे आ, क्या कहते हैं ट्रस्ट वर्दी विश्वासी था किसका, मोहम्मद घोरी का। इसलिए ये बाद में जब मोहम्मद घोरी 1206 में डेथ हो गया किसका, मोहम्मद घोरी का, तब कुतुबुद्दीन ऐबक लाहौर में राजा हो गए और दिल्ली सुल्तानत, दिल्ली सुल्तानत जो कहते हैं उनका फाउंडर हो गए वो, मतलब दिल्ली सुल्तान का फाउंडर हो गए कुतुबुद्दीन ऐबक, स्लेव डायनेस्टी आ गए। चलिए कोई बात नहीं, यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं चंदवार की, और चंदवार युद्ध में क्या हुआ, कुतुबुद्दीन ऐबक और जयचंद के बीच हुआ है। अगर क्वेश्चन आए घोरी तो भी टिक लगाना, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और एक आता है जो जयचंद कन्नौज का जो राजा थे, एक्चुअली कन्नौज कहाँ पे, अभी उत्तर प्रदेश में कन्नौज एक जगह है, ठीक है। एक चीज़ और भी बता देता हूँ, ऐसा नहीं है कि मोहम्मद घोरी जो है ये, ये यहीं पे युद्ध किया था, इससे पहले आपको बता देता हूँ, इससे पहले भी युद्ध किए हैं ग्यारह सौ इक्यानवे में, ग्यारह सौ बयानवे में कई सारे युद्ध किए हैं। जैसे तराई का युद्ध, पहला तराई का युद्ध किए थे, फिर दूसरा तराई का युद्ध किए, युद्ध किए थे। तो कोई बात नहीं, तो ये जो है उनको एक्सपीरियंस था, वो काम में गए थे गजनी, तो फिर भेज दिए किसको, कुतुबुद्दीन ऐबक को, ठीक है। तो मैं समझता हूँ ये चीज़ें आपका क्लियर हो गया है। Wish you happy learning. Thank you for watching Bikash Academy.